हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं exercise 6.2 का क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं क्या है। स्टेटमेंट रीड करेंगे अच्छे से, क्या चीज़ हमें गिवन है, क्या फाइंड आउट करना है। सबसे पहला काम मैथमेटिक्स के अंदर यही होना चाहिए। सबसे पहले हम देखेंगे कि गिवन क्या है हमें और फिर देखेंगे हमने फाइंड आउट क्या करना है। इस तरीके से क्वेश्चन करेंगे तो आपको कोई भी डिफिकल्टी नहीं आएगी। थोड़ा सा टाइम स्टेटमेंट पे जरूर स्पेंड किया कीजिए, तभी हम क्वेश्चंस को अच्छे से कर पाएंगे। तो क्वेश्चन के अंदर क्या है, in the given figure A B parallel to C D, ये लाइन इस लाइन के पैरेलल है। Angle A P Q is equal to 50 degree, ये एंगल हमें 50 डिग्री गिवन है। R P D 127 degree given है, तो आर पी डी लिख ओ P R D, P R D 127 degree है। Find angle X and Y, तो एंगल एक्स और वाई को हमने यहाँ पे फाइंड आउट करना है। तो हमें क्वेश्चन कहाँ से स्टार्ट करें ये चीज़ सोचने की बात होती है, ठीक है। तो सबसे पहले जो चीज़ गिवन है और फाइंड करना है वो लिख देते हैं। तो गिवन जो है वो क्या है हमें, A B parallel to C D, जो भी हमारी स्टेटमेंट है ना वही मिलेगा। एंगल ए पी क्यू हमें गिवन है 50 डिग्री, एंगल पी आर डी जो है वो गिवन है 127 डिग्री, लिख दिया। फाइंड क्या करना है, एक्स और वाई, तो यहां पे लिखेंगे to find X and Y. Figure के अंदर से एक्स और वाई की वैल्यू हमने फाइंड आउट करनी है। अब बात करते हैं कहां से हम क्वेश्चन स्टार्ट करें, क्या चीज लेके चलें। सबसे पहले फोकस करो जो चीज हमें गिवन है, जो एंगल गिवन है उनसे क्या फाइंड आउट कर सकते हैं। देखो ये है हमारा 127 डिग्री, ठीक है, और ये कंप्लीट एंगल देखो, ये कंप्लीट एंगल, ये एंगल और ये एंगल दोनों क्या है, इक्वल, मतलब 50 plus Y equal to 127 degree. क्यों है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ये लाइन और ये लाइन पैरेलल गिवन है, दो पैरेलल लाइंस के बीच में ये इस साइड का एंगल, ये इस साइड का एंगल, तो दोनों इक्वल होंगे हमारे अल्टरनेट इंटीरियर एंगल से। तो यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, angle A P R is equal to किसके है, एंगल पी आर डी के। रीजन लिख देंगे अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। रीजन लिखना कंपलसरी है, ये मत सोचना कि सर हमें वैसे पता है क्या ज़रूरत है लिखने की, लिखना कंपलसरी है, क्योंकि जो पेपर चेक करता है ना उसको तो हमें ये मान के चलना है एग्जामिनर को कि उसको कुछ नहीं आता, हमें अच्छे से समझाना है, तभी वो फुल मार्क्स देगा। अब A P R is equal to P R D, A P R की वैल्यू देख लो, A P R fifty plus Y, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, वाई प्लस फिफ्टी लिख दो या fifty plus Y is equal to P R D क्या है 127 डिग्री। तो यहाँ से देखो वाई की वैल्यू तो निकल रही है ना हमारी, तो y is equal to क्या आ गया 127 माइनस फिफ्टी डिग्री। तो y is equal to क्या आ गया 127 माइनस फिफ्टी डिग्री, आपको सब्ट्रैक्ट करना तो आता होगा, तो यहाँ से आ गया सेवन डिग्री। तो y की वैल्यू तो हमने यहां से इजीली फाइंड आउट कर ली। अब हमें चाहिए अपना x एंगल। अब x एंगल कैसे फाइंड आउट किया जाए? ये एंगल है x, अब ये एंगल किसके इक्वल होगा? इस 50 डिग्री के इक्वल होगा। देखो ये लाइन आई हुई है ना बीच में, तो इस लाइन के इस तरफ ये एंगल है, इस तरफ ये एंगल है, ये भी क्या है? Alternate interior angle. यहां से डायरेक्टली लिख देंगे x इक्वल टू 50 डिग्री। तो यहां पे क्या लिखेंगे, हमारा angle x is equal to किसके है? एंगल ए पी क्यू के। ये भी क्या है? अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। अब एंगल x की वैल्यू क्या आ जाएगी यहाँ पे, ए पी क्यू क्या है, ए पी क्यू 50 डिग्री, तो x is equal to क्या आ गया 50 डिग्री। तो यहाँ पे x is equal to आ गया हमारा 50 degree, y is equal to आ गया 77 degree. This is the answer of our question. समझ में आ गया होगा किस तरीके से थ्योरम्स को करना है। इंट्रोडक्शन आपको अच्छे से आना चाहिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वो अगर अच्छे से आ गया तो आपको सब सारे डाउट क्लियर है। अल्टरनेट एंगल क्या होता है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल क्या होता है, वर्टिकली अपोजिट क्या होते हैं, कोरस्पॉन्डिंग क्या होते हैं, और भी डिफरेंट एंगल्स होते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री, सप्लीमेंट्री, सारी चीजें मैंने इंट्रोडक्शन में बताई हुई है। वो जिसको आ गई ये मानो थ्योरम्स आ गई, ठीक है। मैं बार बार बोल रहा हूँ, हर एक वीडियो में बोल रहा हूँ, तो कुछ ना कुछ तो होगा ना खास वहां पे, तो वो जरूर देखिए आप। देन इन क्वेश्चंस को करेंगे तो आपको डिफिकल्टी आ जाए तो मुझे बोलना। नेक्स्ट बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सिक्स की। क्वेश्चन नंबर सिक्स की स्टेटमेंट रीड करने से पहले मैं आपको एक छोटी सी चीज बताना चाहूंगा। आपने पहले पढ़ी हो रिफ्लेक्शन वर्ड तो ठीक है, नहीं पढ़ा है तो मैं अभी बता दूंगा, साइंस के अंदर आता है, साइंस की वीडियो भी मैं बनाऊंगा आपकी। तो आपको सबसे पहले रिफ्लेक्शन के बारे में पता होना चाहिए, तब आप इस क्वेश्चन को करेंगे तब समझ में आएगा। अदरवाइज क्लास टेंथ के अंदर, इलेवन ट्वेल्थ में नॉन मेडिकल लोगे वहां पे भी, तब आपको पता चलेगा रिफ्लेक्शन चीज क्या होती है। रिफ्लेक्शन का मतलब होता है, देखो एक ये मान लिया हमारा क्या है, मिरर। मिरर आपने देखा होगा, इसके ऊपर ड्रॉ कर लो एक परपेंडिकुलर। अगर इसके ऊपर कोई एक रे ऑफ लाइट आके गिरती है और वो वापस ऐसे चली जाती है ये, तो ये यहां पे क्या करती है, ये जो लाइट आके गिरती है ये होती है इंसिडेंट लाइट, इसको कहते हैं एंगल आई। ये रिफ्रैक्टेड लाइट होती है, इसको बोलते हैं एंगल आर. तो always angle I equal to किसके होता है, एंगल आर के। ये दोनों एंगल क्या होते हैं, हमेशा एक दूसरे के इक्वल, तभी हमारा क्या होता है, रिफ्लेक्शन होता है। रिफ्लेक्शन का मतलब क्या है, आपने कई बार क्लास के अंदर भी या वैसे भी देखा होगा, हम सनलाइट की तरफ अपने एक ग्लास को लेके एडजस्ट करते हैं, जिससे हमारी क्या होती है कि चमक निकलती है, ब्राइटनेस, चमका बोलते हैं जिसको। तो वो क्या करते हैं, हम ग्लास को इस तरीके से एडजस्ट करते हैं हिला डुला के कि angle I equal to angle R हो जाए।
मतलब जो सनलाइट आके ग्लास पे गिर रही है वो टकरा के एक बड़ा सा जो ग्लास है उसकी चमक पैदा करे, तो वो ही होता है angle I equal to R, उसी को कहते हैं रिफ्लेक्शन। उसका यूज यहाँ पे होने वाला है। तो कैसे यूज होगा, सबसे पहले मुझे यहाँ पे एक स्टेटमेंट रीड करनी पड़ेगी, क्या है। In given figure P Q and R S are two mirror. P Q और आर एस दो क्या है, मिरर। तो मिरर है तो मिरर की एक साइड क्या होती है हमारी, पॉलिश्ड, पीछे से पॉलिश किया जाता है ना मिरर, घर का तोड़ के मत देखना कहीं ये सोचो कि सर चेक करना है, तो तोड़ने की जरूरत नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ पीछे से पेंट किया जाता है या कार्डबोर्ड लगाया जाता है तो तब बनता है हमारा मिरर। तो पी क्यू और आर एस को उसने मिरर बताया है। Placed parallel to each other, मतलब पी क्यू आर एस के पैरेलल भी है। An incident ray A B, A B क्या बोला है उसने, इंसिडेंट रे, अभी अभी बताया था मैंने, ये इंसिडेंट रे है और ये रिफ्लेक्टेड रे है। Strikes the mirror P Q at B, जो पी क्यू को बी पे स्ट्राइक करती है, and the reflected ray moves along the path B C, और ये बी सी के अलोंग क्या हो जाती है, reflect. Strikes the mirror R S, R S को स्ट्राइक करती है at point C and again reflect back along C D, और दोबारा रिफ्लेक्ट बैक हो जाती है सी डी पे। तो प्रूव that करना है कि A B parallel to C D है, कि ए बी जो है सी डी के पैरेलल है, ये हमने प्रूव करना है। अब देखो ये रिफ्लेक्शन शो करना है तो एक परपेंडिकुलर होना चाहिए, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेंगे। सिमिलरली यहाँ पे भी एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेंगे। कर लिए दो परपेंडिकुलर ड्रॉ, अच्छे से विजिबल होंगे आपको, थोड़ा सा डार्क कर देता हूं मैं इनको, डॉटेड फॉर्म में कर लेना ड्रॉ। ये कर दिए मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ। अब यहां पे क्या करता हूं मैं, एज्यूम कर लेता हूं, इसको मान लेता हूं एंगल वन, इसको मान लेता हूं एंगल टू, इसको मान लिया मैंने एंगल थ्री और इसको मान लिया एंगल फोर। इसको वन टू थ्री फोर ऐसे भी मान सकते हो, कैसे भी मान लो, आपकी मर्जी है। ए बी सी डी छोटे ए बी सी डी से X Y Z P Q R S, कुछ भी जो भी आपका दिल करे आप एज्यूम कर सकते हो। सबसे पहली चीज गिवन क्या है, गिवन जो है हमें पी क्यू जो है parallel to R S given है। टू प्रूव क्या करना है, ए बी को सी डी के पैरेलल प्रूव करना है। कंस्ट्रक्शन क्या की है मैंने, अब ये परपेंडिकुलर तो मैंने अपने पास से बनाई है ना, क्वेश्चन में तो गिवन नहीं है, तो ये मैंने कंस्ट्रक्शन करनी पड़ी। तो कंस्ट्रक्शन क्या की है यहाँ पे, बी ई, ये ई पॉइंट में मान लेते हैं, B E perpendicular to P Q, B E को पी क्यू के परपेंडिकुलर, ये ई मानना है, इसको मान लेते हैं एफ। और दूसरा क्या किया है, C F perpendicular on R S.
सी एफ जो है आर एस पे परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है। ये छोटी सी मैंने कंस्ट्रक्शन यहाँ पे की है। अब बात करते हैं हमने क्या लिखना है, एंगल वन इक्वल टू किसके होगा, एंगल टू के। अभी तो बताया था मैंने angle I equal to R होता है, ये इधर वाला एंगल इसके equal, angle three equal to four होगा, वन इक्वल टू टू होगा। तो यहाँ पे लिखेंगे एंगल वन इज इक्वल टू किसके, एंगल टू के, और एंगल थ्री इक्वल टू किसके, एंगल फोर के। ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ये इक्वेशन नंबर सेकंड। रीजन लिख देंगे, incident angle and reflected angle are equal. Incident angle और रिफ्लेक्टेड एंगल क्या होंगे, दोनों के दोनों इक्वल होंगे। बाय लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन भी लिख सकते हैं हम, अगर आपने पता, आपको पता है तो आपने पढ़ा है तो। तो यहाँ पे एक और रीजन लिख सकते हैं, अगर ये ना लिखना चाहें, by law of reflection. Reflection के लॉ से हम लिख सकते हैं ये दोनों क्या है, एंगल इक्वल है। अब बात करते हैं यहाँ पे एंगल टू जो है वो एंगल थ्री के भी इक्वल है। एंगल टू जो है वो किसके इक्वल है, एंगल थ्री के इक्वल। क्यों, दोनों के दोनों क्या है, अल्टरनेट एंगल है हमारे, ये दोनों लाइन पैरेलल हैं तो ये एंगल और ये एंगल क्या हो जाएंगे हमारे, इक्वल हो जाएंगे। तो angle two equal to angle three, इसको मान लिया equation number three, alternate angles. Clear है। अब देखो इक्वेशन नंबर फर्स्ट, यहां से हम बात करें तो देखो angle one equal to angle four भी हो जाएगा फर्स्ट और सेकंड से, फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों इक्वेशन का यूज करें। अगर टू इक्वल टू थ्री है, ये दोनों इक्वल हैं तो वन इक्वल टू फोर भी तो हो जाएगा हमारा। तो यहां पे क्या लिखेंगे, from first second and third, angle one जो है वो किसके इक्वल हो जाएगा, एंगल फोर के। एंगल वन इक्वल टू किसके हो जाएगा, एंगल फोर के, मतलब ये एंगल इस एंगल के भी इक्वल हो जाएगा। तो इन दोनों एंगल का सम इन दोनों एंगल के सम के इक्वल ही तो आएगा हमारा। ध्यान से देखो, ये एंगल इसके इक्वल है, मान लीजिए थर्टी डिग्री है, ये भी थर्टी डिग्री है, ठीक है, दोनों इक्वल हो गए। और ये एंगल इसके इक्वल भी है, तो मान लिया ये ट्वेंटी है, ये ट्वेंटी है, तो ये कितना हुआ टोटल थर्टी और ट्वेंटी मान लिया फिफ्टी, तो ये भी कितना हुआ फिफ्टी। तो ये एंगल और ये एंगल क्या हुए, इक्वल। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, so angle one plus angle two is equal to किसके, एंगल थ्री प्लस एंगल फोर के। और ये पूरा एंगल अगर इस एंगल के इक्वल हो गया तो ए बी और सी डी पैरेलल हुई तभी तो होंगे। ये एंगल और ये एंगल इक्वल कब होंगे, जब ये लाइन और ये लाइन एक दूसरे के पैरेलल होंगी। अल्टरनेट एंगल तभी तो बनेंगे ये। ये और ये लाइन अगर पैरेलल हो, इन दोनों का सम और इन दोनों का सम तभी इक्वल हो सकता है। तो यहां पे क्या लिखेंगे, सो ए बी जो है पैरेलल टू सी डी है, अल्टरनेट एंगल से। यहां पे लिखेंगे बाय अल्टरनेट एंगल्स, तभी ये दोनों क्या होंगे हमारे इक्वल। आई होप आपको समझ में आ गई है बात, कोई डाउट नहीं होगा आपको। कोई भी डाउट किसी प्रकार का लगे तो आप मुझे कमेंट करके यहाँ पे बता सकते हैं। एक बार दोबारा बता देता हूं मैं थोड़ा सा आपको, यहाँ तक तो आपको क्लियर हो गया होगा। टू इक्वल टू थ्री था, वन इक्वल टू फोर था, तो हमारा क्या हो गया यहाँ पे वन इक्वल टू फोर भी हो गया। मतलब वन इक्वल टू क्या था हमारा टू, थ्री इक्वल टू फोर था बाय लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, तो हमारा यहाँ से वन इक्वल टू फोर भी हो गया। तो मतलब इन दोनों एंगल का सम इन दोनों एंगल के सम के इक्वल होगा। और ये एंगल और ये एंगल कब इक्वल होंगे, जब सी डी और ए बी क्या होंगे, पैरेलल बाय अल्टरनेट एंगल्स। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, हैंस प्रूव्ड। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा एक बार क्विक रिवीजन दोबारा लेना इस वीडियो को प्ले करके, तब आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। कोई डाउट फिर भी लगे तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you students for watching this video. Thanks.